मेरा मतलब है कि जब भी कोई व्यक्ति हमारे घर में आता है या हमारे ओफिस में आता है या हमारे व्यापारिक संस्तान में आता है हम उसे पानी परोज करके गिलास में देते हैं कभी आपने गोर किया कि वो व्यक्ति कभी एक घुट पानी पीता है कभी आदा गिलास पानी पीता है और कभी जो है अवशकता ना होने पर भी पूरा पानी पी जाता है आपको जानके हरानी होगी कि एक घुट पानी आदमी पी कर छोड़ देता है तो केवल बचे वे पानी क इतना पानी खर्च होता है और साथ में जो वियक्ती प्यास ना होने पर भी पानी को पी जाता है क्योंकि उसके शरीर की अवशक्ता नहीं थी इसलिए आदे घंटे बाद एक घंटे बाद शरीर जो है मुत्र के रूप में उस पानी को निकाल देता है उसके बाद flush करना, हाथ धोना, इत्यादी, यदि हम सब को जोड़ें तो आपको जान के हरानी होगी कि यदि हमारे देश में हम कुल परिवारों की संख्याद देखें, गयपारिक संस्तानों की संख्याद देखें तो लगबक 30 करोड जगा ये काम जदी एक बार भी दिन में होता हो, तो ये आकड़ा 300 करोड लीटर पीने योगे पानी के बरबादी का बैठता है तो भाईयों, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आप महमान नवाजी का तरीका बदलें यानि कि जिस तरह आप किसी को खाने पे बुलाते हैं और डाइनिंग टिबिल पे आप सबजी का, दाल का, सलाद का आप बाउल रखके उसके सामने खाली प्लेट रखके जो है, उसको सबतंतर छोड़ते हैं, कि वो अपनी इच्छा के अनुसार जो है, कितनी मातर में खाना है, कौन सी चीज खानी आप सबतंतर छोड़ते हैं और आप से एक बात पूछता हूँ, यदि वो व्यक्ति जो है, आदी कटोरी सबजी, आदी कटोरी दाल और थोड़ी सी रोटी अपनी प्लेट में छोड़ करके उड़ जाता है, तो आपको कितना बुरा लगता है केवल इसलिए कि थोड़ी मेहनत आपके लगी है, थोड़ा पैसा आपका लगा है, लेकिन पानी को लेकर के लिए मैं आपको अध्यान दिलाना चाहता हूँ, जब कोई व्यक्ति एक घुट पानी पी करके, बाकी पानी को छोड़ करके टेबल से उड़ जाता है, तो ना उस सतकार, यानि कि महमान नवाजी का तरीका बदले, पानी की बंद बोटल और साथ में गिलास अतीथी के सामेर रखें, और उसको अपनी इच्छा अनुसार, पानी की अवशकता है, कि नहीं अवशकता है, कितनी अवशकता है, उसके लिए सवतंतर छोड़ें, भायों किस बा अपनी जिम्मेदारी को समझो, ऐसा ना हो कि आने वाली पीडियां पानी के अभाव में हमें कोश्टेवे खतम हो जाएं